हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि डिलीवरी के बाद महिला अपना pet kaise kam kare, क्योंकि एक महिला मां बनने के बाद भले ही कितनी खुश क्यों ना हो, उसके मन में एक ही मलाल रहता है कि आखिर पुरानी figure वो कैसे हासिल करे, क्योंकि कोई भी महिला खुद को अजीब शेप में देखना नहीं चाहती। लेकिन परेशानी की बात यह है कि ना चाहते हुए भी डिलीवरी के बाद पेट फूल जाता है। पेट का फूलापन आसानी से कम नहीं होता और डिलीवरी के बाद फूले पेट को देखकर आपको चिढ़ होती है। डिलीवरी के बाद कई हफ्तों तक पेट नर्म और फूला ही रहता है। दिखने में ऐसा लगता है कि जैसे आज भी आप पाँच छः महीने की प्रेग्नेंट हैं। मैं आज आपको इस पेट को कम करने का तरीका बताऊंगी ताकि आप जल्द ही वापस अपने पुराने शेप में लौट सकें। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि आपने प्रेगनेंसी में कितना वजन बढ़ाया और डिलीवरी के बाद आपकी लाइफ स्टाइल क्या है। साथ ही आप बच्चे को दूध पिला रही हैं या नहीं, क्योंकि ये सब बातें बहुत मायने रखती हैं। आप इस बात को समझें कि यूट्रस के बढ़ने के साथ-साथ आपकी स्किन भी फैलती है। यही वजह है कि डिलीवरी के बाद फूले पेट को कम करना काफ़ी मुश्किल होता है और यूट्रस को सिकुड़कर नॉर्मल होने में कम से कम आठ हफ्ते का समय लगता है। और देखा जाता है कि डिलीवरी के तुरंत बाद महिला लगभग छह किलोग्राम कम कर लेती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बच्चा जन्म ले चुका होता है और शरीर के अंदर से भी सभी लिक्विड बाहर निकल आते हैं। इसके बाद वजन कम होने का एक प्रोसेस होता है। डिलीवरी के बाद पहले हफ्ते में महिला के शरीर से काफ़ी लिक्विड निकलता है, इसलिए इस दौरान महिला के शरीर में तरह-तरह के हार्मोनल चेंजेस भी होते रहते हैं। इसलिए इस दौरान महिला के शरीर में तरह-तरह के हार्मोनल चेंजेस होते रहते हैं। इसलिए इस बीच वजन कम करने के बारे में सोचना बिल्कुल भी सही नहीं है और डॉक्टर भी इसकी सलाह नहीं देते। डिलीवरी के बाद पुरानी figure पाने के लिए माँ को धैर्य रखना चाहिए। यदि फूले पेट को कम करने की जल्दबाजी करेंगी तो इसका बुरा असर आपके बच्चे पर पड़ सकता है। इसके अलावा आप धीरे-धीरे कुछ चीज़ें अपने डेली रूटीन में भी कर सकती हैं। सबसे पहला है कि अगर आपका सी सेक्शन नहीं हुआ है तो पेट को सूती के कपड़े से बांध लें। ये पेट को कम करने का नेचुरल तरीका है। इससे आपकी पीठ को सपोर्ट मिलेगा और लटकी स्किन अंदर चली जाएगी और फूला हुआ पेट भी कम होगा। इसके अलावा एक्टिव रहें। आप जितना हिलना डुलना करेंगी उतना ही आपके शरीर के लिए अच्छा होगा। ज़्यादा एक्टिव रहने से शरीर कैलोरी बर्न करता है, लेकिन आपको डिलीवरी के तुरंत बाद किसी तरह की ट्रेनिंग नहीं करनी है, इससे आपको नुकसान हो सकता है। इसके बजाय आप वॉक कर सकती हैं, हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर सकती हैं या फिर योगा कर सकती हैं। इसके अलावा कैलोरी बर्न करने का एक सबसे अच्छा तरीका होता है अपने बच्चे को फीड कराना, इसलिए बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग जरूर कराएं।
इसके अलावा कई महिलाएं डिलीवरी के तुरंत बाद डाइटिंग करने का प्लान करने लगती हैं। यकीन मानिए ये बिल्कुल भी सही नहीं है। शुरुआती छह हफ्ते के लिए महिला को हाई कैलोरी डाइट लेनी चाहिए क्योंकि आप बच्चे को दूध पिला रही हैं। इसके बाद धीरे धीरे करके आप डाइटिंग स्टार्ट कर सकती हैं। शुरुआती फेज में सिर्फ 300 से 500 कैलोरी कम करें और एक्सरसाइज करती रहें। ये सब तरीकों से देखते ही देखते कुछ महीने में आप फिर से अपने पुराने शेप में वापस आ जाएंगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए।